हेलो एंड welcome friends, स्वागत है आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करने वाले हैं जिन स्टूडेंट्स का अभी तक जो है डिस्ट्रिक्ट स्टेट मिनिस्ट्री या state board force nodal officer आ रहा है, और साथ में जिन स्टूडेंट्स को एप्लीकेशन स्टेटस जो है PFMS हो चुका है, यानी कि एप्लीकेशन जो स्टेट्स है उनका application send to PFMS for payment अभी आ रहा है, ठीक है, उनके बारे में भी बात करेंगे। और साथ में जिन स्टूडेंट्स का मेरिट लिस्ट में येस आ गया है उन स्टूडेंट्स के लिए भी बात करेंगे, और साथ में उन स्टूडेंट्स के लिए बात करेंगे जिनको टोकन नंबर मिल चुका है। तो फ्रेंड्स ये कुछ पॉइंट्स है आज के ये वीडियो में इन सभी स्टूडेंट्स के लिए बात करेंगे। ये सब स्टेट्स जो है इन स्टेट्स के लिए बात करेंगे कि आपकी पेमेंट आएगी कि नहीं आएगी, और साथ में ये भी जानेंगे कि आपकी पेमेंट जो है वो कब आएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मिले स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले, क्योंकि फ्रेंड्स हम यहाँ पे ऐसे ही स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट्स आपके लिए लाते रहते हैं। और साथ में आप हमारे साथ बात करना चाहते हो, हमें डायरेक्ट जो है आपका क्वेश्चन कोई भी होगा आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके आप क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो के और बढ़ते चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये हम आ गए nsp की वेबसाइट पे, यहाँ पे लॉगिन करेंगे फ्रेश 2021 की आईडी, यहाँ पे सिंपली हम जो है पेस्ट करेंगे एक आईडी। तो फ्रेंड्स ये हमने सिंपली पेस्ट की, यहाँ पे हमने जो है पासवर्ड डालना है, तो पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। तो उसके बाद सिंपली यहाँ पे फ्रेंड्स कैप्चा फिल करेंगे। तो फ्रेंड्स कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे सिंपली लॉगिन वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इस स्टूडेंट का एप्लीकेशन स्टेटस है application send to PFMS for payment, ठीक है। तो पहले बात करेंगे इस स्टूडेंट की, उसके बाद जो बात करेंगे जिनका अभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है या जिनका अभी मिनिस्ट्री लेवल पे है या जिनका अभी इंस्टीट्यूट लेवल पे है या डिस्ट्रिक्ट फोर्स नोडल या, या कुछ फोर्स नोडल ऑफिसर आ रहा। पहले इनके लिए बात करेंगे एप्लीकेशन स्टेट जिनका एप्लीकेशन सेंड टू PFMS है। और साथ में यहाँ पे देख सकते हो ये पहले जो तीन स्टेप्स है आपके हो चुके होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो selected for merit list yes आ गया है, यहाँ पे देख सकते हो टोकन नंबर मिल चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इससे पहले का वीडियो बोला था अप्रैल के एंड में यहाँ पे पेमेंट आ जाएगी। तो फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट्स की अभी पेमेंट आ रही है। फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है जिनका सिलेक्टेड फॉर मेरिट लिस्ट पे येस आ चुका है, ठीक है, उनके लिए ये अपडेट है, उनको पैनिक नहीं होना है, उनको hundred and one percent payment definitely आएगी। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है जिस जिस स्टूडेंट को मेरिट लिस्ट में येस आ चुका है, इसका मतलब ये है आपको मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट किया गया है, तो आपको जिनको मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट किया जाता है उनको पेमेंट डेफिनेटली आ जाती है, क्योंकि सिलेक्ट इसीलिए किया जाता है कि उनको पेमेंट दी जाए। तो यहाँ पे सेकंड जो इंपॉर्टेंट है, इस स्टूडेंट को टोकन नंबर मिल चुका है, बट अगर आपको ओनली मेरिट लिस्ट पे येस आ गया है, आपको टोकन नंबर नहीं मिला है वो भी आपको डेफिनेटली पेमेंट आ जाएगी। तो यहाँ पे उसके साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो scholarship amount proceed from NSP to PFMS, यहाँ पे टोकन नंबर भी देख सकते हो, यस भी आ चुका है। तो ये डेफिनेटली जिनका ये दो पॉइंट्स हो चुके हैं, किसी भी बात की टेंशन नहीं लेनी है, उनको पैनिक नहीं होना है, उनको डेफिनेटली 101% पेमेंट आ जाएगी। यहाँ पे अब एक और डाउट है स्टूडेंट्स के मन में, जो यहाँ पे application bank account detail validation का ऑप्शन यहाँ पे नो आ रहा है, ओवरऑल सभी स्टूडेंट्स का नो आ रहा है। इसके रिगार्डिंग भी आपको पैनिक नहीं होना है। ये क्या होता है, आपकी एप्लीकेशन आईडी जो है PFMS को भेज दी जाती है, वही वहां पे आपका अकाउंट नंबर, अकाउंट डिटेल्स आपके चेक हो जाते हैं। जब आपका अकाउंट नंबर सही होता है, जब आपके अकाउंट डिटेल्स सही होते हैं, तो आपको पेमेंट जो है भेज दी जाती है। जब आपको पेमेंट आ जाएगी उसके बाद nsp जो है यहाँ पे अपडेट कर देगा। तो अपडेट होने में इसमें टाइम लग सकता है, बट यहाँ पे जो है इन स्टूडेंट्स को पेमेंट डेफिनेटली आ जाएगी। मैंने पहले भी बोला था, आज भी बोल रहा हूँ, बट यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है अभी, कोविड की वजह से वर्क जो है बहुत ज़्यादा कम चल रही है। आपको पता होगा लॉकडाउन है, ये सब इश्यूज के कारण आपको थोड़ा सा वेट करना होगा जिनको अभी तक पेमेंट नहीं आई, बट यहाँ पे आपको डेफिनेटली पेमेंट आ जाएगी। अब बात करेंगे फ्रेंड्स उनकी जिनको अभी तक मिनिस्ट्री, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या फोर्स नोडल ऑफिसर आ रहा है, तो उनके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो इस स्टूडेंट का जो स्टेट से application final verified by state board force nodal officer आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब जो आपका स्टेट्स अगर होगा मिनिस्ट्री लेवल पे या आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या आपका स्टेट लेवल पे, या application final verified by district nodal officer, state nodal officer, ऐसा कुछ आपको आ रहा होगा, तो आपको जो है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ आपके जो स्टेप्स होंगे, पहले जो तीन स्टेप्स होंगे आपको डेफिनेटली यस होगा। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म डुप्लीकेट पे नो होगा, यहाँ पे मेरिट लिस्ट पे नो होगा, यहाँ पे स्कॉलरशिप अमाउंट जो है आपका नो यहाँ पे होगा। तो फ्रेंड्स मैंने इससे पहले वीडियो जो आपको अपडेट दिया था, आपको एक मंथ का वेट करना होगा, बट यहाँ पे क्या होगा अभी जो है आपको पहले भी बता चुका हूँ, डिले हो रहा है, अभी काम स्लो चल रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, अभी कोटा जो है फुल नहीं हुआ है, अभी जो है आपकी पेमेंट आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। बट आपको करना क्या होगा, आपको एक मंथ से डेढ़ मंथ का वेट करना होगा, क्योंकि ये जो अभी प्रोसेस चल रही है, जिन स्टूडेंट्स को भी पेमेंट आ रही है उनको आने के साथ साथ या उनके आने के बाद से, यानी कि अगर आपका डिस्ट्रिक्ट पे है तो उसके बाद आपका जो मिनिस्ट्री होगा, आप मिनिस्ट्री होने के साथ साथ आपका जो यहाँ पे मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन हो जाएगा, उसके बाद आपका nsp To Pfms हो जाएगा, तो आपको डेफिनेटली पेमेंट आ जाएगी। बट यहाँ पे आपको इन स्टेप्स के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, जो एक मंथ बोला था बट यहाँ पे डिले हो रहा है, अभी काम स्लो चल रहा है। अगर ऐसे ही सिचुएशन जो है अभी चल रही है, आपको एक से डेढ़ मंथ का वेट करना होगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, उम्मीद है आपको जो है आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा, वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। हमारे चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में यहाँ पे स्क्रीन पे आप वीडियोस देख रहे हो इन पे जाके एक बार क्लिक कर लीजिए, आपके और भी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.